Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ICC men's T twenty world cup EAP qualifier B की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर इंडोनेशिया वर्सेस यहाँ पर साउथ कोरिया के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर के सी सी टी ट्वेंटी के वीडियोज़ मिल जाएंगे, साथ ही में ऐसे जूनियर टी ट्वेंटी के वीडियोज़ मिल जाएंगे, साथ ही में ऐसे सीनियर वुमेन्स टी ट्वेंटी के वीडियोज़ मिल जाएंगे। और कल से ओमान डी टेन शुरू हो रहा है। सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। बात करें इस मैच की, तो ये मैच सुबह में छः बजे यहाँ पर Sano international cricket ground Sano Kanto Japan में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट यहाँ से बैट्समैन के लिए काफ़ी अच्छी पिच है, अच्छी रन बनते बन सकते हैं यहाँ पर एक सौ चालीस के प्लस यहाँ पर स्कोर बन सकता है। स्पिनर्स को भी अच्छी मदद मिलती है, शॉर्ट बाउंड्रीज है, लेकिन यहाँ पर इस मैच की बात करो तो स्कोर इतना एक्सेप्टेबल रहेगा नहीं। देखो यहाँ से दोनों ही टीम जो है ना एक दूसरे को अच्छे से टक्कर दे सकती है। मज़े की बात क्या है ना कि कोरिया ने भी अपनी लास्ट मैच यहाँ पर जापान के सामने खेली थी, जो वो जीत के आ रही है, और इंडोनेशिया ने भी अपनी लास्ट मैच जापान से खेल के आ रही है, जो वो जीत के आ रही है। तो दोनों ही टीम जो है लास्ट अपनी मैच जापान से जीत के आ रही है, लेकिन जापान ने इंडोनेशिया को पूरी टूर्नामेंट में दो बार हराया और एक बार यहाँ से इंडोनेशिया ने हराया था। तो यही कुछ है, को टक्कर दोनों में सेम दिखने को मिलेगी। बात करें सबसे पहले यहाँ पर इंडोनेशिया की, अभी देखो दोनों ही टीम के पास ना आ, अपनी कंट्री के कुछ ज़्यादा प्लेयर्स हैं नहीं। इंडोनेशिया के पास एक दो प्लेयर्स होंगे तो यहाँ पर आ, उनके पास आ, साउथ कोरिया के पास भी कुछ एक या दो प्लेयर्स है। तो ज़्यादातर प्लेयर्स यहाँ पर इंडिया या फिर पाकिस्तान या अफगानिस्तान, बांग्लादेश वगैरह से ही रहते हैं। इंडोनेशिया ने तीन मैच खेली थी, जहाँ पर एक मैच जीती थी, दो मैच हारी थी वो जापान के सामने। भी रिसेंटली इनका एक टूर्नामेंट खेला गया था जापान टी ट्वेंटी करके। तो अभी के लिए आ, इनकी तरफ से आयुष प्रिय प्रियंदना और यहाँ पर अंजार तरादुस दोनों ओपनिंग करवा सकते हैं, क्योंकि इन दोनों ने ही लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग की थी जापान के सामने। तो ये जो मैंने यहाँ पर स्कोर कार्ड ऐड किया हुआ है ना, ये उसी मैच का है, जो कि पिछली तीन मैच भी हुई थी, तीन मैच खेले गए, तीनों ही मैच के यहाँ पर आंकड़े भी लिखे और ये सारे प्लेयर्स के ओवरऑल आंकड़े भी यहाँ पर मैंशन किए हुए हैं। और ऐसी ऐसी पूरी माहिती शायद ही आपको कहीं पर देखने को मिलेगी। तो आप ना अच्छे से वीडियो देखो, अच्छी सी टीम भी बना सकते हो और कॉम्बिनेशन भी अच्छे खासे बना सकते हैं।
इंपॉर्टेंस की बात करूँ तो यहाँ पर प्रियंदना ने तीनों ही मैच के ओपनिंग किया तो, तो इंपॉर्टेंस रहेंगे क्योंकि ये ओवर्स भी करवा लेती है, विकेट भी झटका चरवा लेती है, नहीं करवा लेता है क्योंकि वो मन मैचेस कवर करके वही प्लेयर किया, कोई बात नहीं। यहाँ पर ओवर्स भी करवा लेता है, ऐसे बैटिंग से भी काफ़ी अच्छा पॉइंट्स दे सकता है। तो एज अ प्लेयर ऐसे प्रियंतना वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। अंजार तरादुस की बात करूँ तो ओवरऑल आंकड़े उनके अच्छे हैं, लेकिन ओवर्स की बात करूँ तो इन्होंने तीन मैच के अंदर सिर्फ एक ही ओवर्स की गेंदबाजी करवाई थी। ओवरऑल सेवेंटी एट मैच के अंदर एटी एट विकेट थे, यहाँ पर करीबन अट्ठाईस के एवरेज से अठारह सौ अड़तालीस रन भी है। बैटिंग से बॉलिंग से दोनों इसे अच्छा कर सकते हैं, लेकिन रिसेंटली इनका फॉर्म इतना कुछ खास नहीं है। और आपको बता दूं कि ये जो इन्होंने ओपनिंग किया ना वो लास्ट मैच के अंदर ही किया था, पहली दोनों मैच के अंदर काफ़ी नीचे खेले थे। तो यही कुछ है। एज अ प्लेयर यहाँ से ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी फर फर्डिनांडो बनू की बात करो तो इनको डेफिनेटली ट्राई करेगा, चार ओवर्स पूरी करेगा। एक ही मैच खेला था जहाँ पर वहाँ पर चार ओवर की गेंदबाजी पूरी की थी। राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी है, सड़तीस मैच के अंदर यहाँ से पैंतालीस विकेट निकाल चुका है, करीबन अठारह की वजह से दो सौ तीस रन भी किए। लास्ट मैच के अंदर वन डाउन खेला था, हो सकता है अगली मैच के अंदर जैसे तीसरे चौथे नंबर पर ही बैटिंग करवाता हूँ नजर आएगा। पद्मारक पद्माकर सूर्वे शायद यहाँ सिंह के पहली और दोनों मैच के अंदर ओपनिंग किए थे, तो हो सकता है अगली मैच के अंदर भी ऐसे ओपनिंग वगैरह करवा सकते हैं। और रन्स भी यहाँ पर उन्नीस बाईस जैसे रन्स किए थे। I think try करना चाहो तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। निराश किया वो पूरी टूर्नामेंट के अंदर तो ऐसे किरूप शंकर आर ने तो बहुत ही निराश किया, क्योंकि ओवरऑल आंकड़े के हिसाब से हम लोग अगर देखने के लिए जाए जाए तो यहाँ पर 83 मैच के अंदर करीबन इक्यावन की एवरेज से यहाँ पर दो हज़ार आठ सौ चौपन रन है, लेकिन काफ़ी निराश किया। तीनों ही मैच के अंदर, पहली मैच के अंदर जीरो पे आउट हो गए, दूसरी मैच के अंदर चौदह और लास्ट मैच के अंदर ग्यारह रन किए। तो इनको डेफिनेटली आप लोग को थोड़ा सा रिस्क अफोर्ड कर सको तो ट्राई करिएगा। I think शायद मैं यहाँ पर मेरी स्मॉल लीग की टीम के अंदर इनके ऊपर एक बार फिर से भरोसा कर सकता हूँ, क्योंकि आ, वो जो टूर्नामेंट थी और ये जो बात होने वाली है वो वर्ल्ड कप क्वालिफायर की मैच होने वाली है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंस मैच होने वाली है। हो सकता है यहाँ पर अगली मैच के अंदर इनकी तरफ से अच्छा परफॉर्मेंस आ सकता है। कड़क गमांटिका टीम की कैप्टनशिप करवा रहे, परफॉर्मेंस तो इनका भी नहीं था तो इनको भी शायद मैं सजेस्ट ना करूँ। ऐसे रामधोनी विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेगी, ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, प्लेयर अच्छा है, लेकिन परफॉर्मेंस इतना कुछ खास रहा नहीं था, लेकिन भरोसा करना चाहो तो इनके ऊपर कर सकते हो। बाकी अल्टामन वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। इवन यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए, इस मैच के लिए कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए अल्टावन एक बेस्ट पिक रह सकते हैं। पिछली तीनों मैच के अंदर विकेट भी निकाले थे, इवन लास्ट मैच जब खेले थे तब यहाँ पर चार विकेट निकाले थे, तो इंपॉर्टेंट के साथ कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेंगी। हवाओं ने हर एक मैच के अंदर विकेट निकाली थी, डेफिनेटली अच्छी पिक है। ऐसे मैक्सिकोडा, या यहाँ से आप लोग मैक्सिकोडा को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, क्योंकि यह शुरुआत में भी आता है और डेथ ओवर्स वगैरह में भी यहाँ से कभी कभी आ जाता है। मोहम्मद अफीस ओके ओके रहेंगे, इनको रिस्क के तौर पर ट्राई करना है। स्टार्टिंग में ऐसे प्रियंतना के साथ ही ऐसे एम कोड़ा रहेंगे। डेथ ओवर्स में हवाई ने तो डाली थी, लेकिन लास्ट मैच उनकी जो खेली थी वहाँ पर डेथ ओवर्स आई नहीं थी, लेकिन ऐसे डाल कौन सकता है, ऐसे कोड़ा कोड़ा मैंने जैसे भी आता है वो कोड़ा आ सकता है यहाँ से हवाई, तो डेथ ओवर्स में आता ही है। बाकी ऐसे अल्टावन आएंगे, देखो अल्टावन डेफिनेटली या फिर कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की अच्छी चॉइस रहेगी स्टार्टिंग में और डेथ में, और बाँच में बेंच में अगर कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह आपको telegram channel पे मिलेंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाती है। बात करें आपकी टीम कोरिया, साउथ कोरिया की, तो ली कांगमिन और यहाँ पर गुलजर कुलदीप दोनों ओपनिंग करवा सकते हैं। अभी देखो लास्ट मैच जब उनकी खेली गई थी कोरिया की, वहाँ पर कुलदीप गुलजर कुलदीप नहीं थे, तो यहाँ पर मैंने मेंशन किया उनको वन ओपनिंग में, क्योंकि जिस तरह से उनके रिकॉर्ड्स है I think यहाँ पर टॉप में खेल सकता है। ली कांगमिन रेगुलर बेसिस पर ओपनिंग ही करते हैं कोरिया की तरफ से, तो I think शायद विकेट विकेट कीपिंग सेक्शन से हमारे लिए Lee Kangmin very important pick रहेंगे, इनको डेफिनेटली लेके जा सकते हैं। करीबन अट्ठारह के एवरेज से यहाँ से एक सौ सड़तीस रन किए हुए और विकेट्स तो नौ विकेट निकाले हुए, लेकिन इनका नाम विकेट कीपिंग सेक्शन, तो I think शायद यहाँ पर बॉलिंग ज़्यादातर करवाते नहीं होंगे या फिर करवा सकते हैं। आठ आठ मैच के अंदर करीबन बाईस ओवर्स की तो गेंदबाजी करवा चुके हैं, लेकिन विकेट कीपिंग करवाते या नहीं करवाते वो हमको लास्ट में पता चलेगा। तो इसके लिए आपको टेलीग्राम से जुड़ना पड़ेगा, क्योंकि आखिर में मैं बता दूंगा कि विकेट कीपिंग दोनों ही टीम की तरफ से करवाता कौन है। Gulzar Kuldeep very important pick रहेंगे, इवन कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की। देखो यहाँ से स्टैट स्टैटिकल के हिसाब से जाए तो हम यहाँ से कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए गुलजर कुलदीप एक अच्छी चॉइस है, लेकिन फिर हमारे हमारे साथ कुछ ऐसा धोखा भी हो सकता है, ऐसे किरूप शंकर के ने जैसा धोखा दिया था ऐसा भी हो सकता है, तो इसके लिए क्षमा चाहूँगा, लेकिन मैं यहाँ से इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकता हूँ। रजा सोएब एक अच्छी पिक बन सकते हैं आपके लिए, छः मैच के अंदर करीबन 120 रन है, यहाँ से 25-30 रन तो आराम से बना सकता है। बाकी Iqbal Asif very important pick, even captain vice captainship के लिए अच्छी पिक है। इस मैच की बात करूँ तो यहाँ पर हर एक मैच के अंदर तीन से चार ओवर्स की गेंदबाजी करवा सकता है। ऐसे मुदस्सर इकबाल यहाँ पर बैटिंग से अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। बात करें यहाँ पर निशांत नजमू शाकिब, जो कि 26 मैच के अंदर करीबन 24 की वजह से 443 रन है, 35 विकेट निकाले हुए। तो बैटिंग से बॉलिंग से दोनों ही से अच्छा एडवांटेज देंगे। राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं और यहाँ पर बॉलिंग वगैरह करते हुए नजर आ सकते हैं। जॉन ह्यू वू की बात करूँ तो 10 मैच के अंदर 4 विकेट है। <laughs> मैं भी कभी कभी चाइनीज जैसा बोल लेता हूँ यार। <laughs> ये कि देखो कुछ प्लेयर ही जैसे मैंने बताया तो अच्छा हुआ भाई सारी टीम कोरिया की नहीं है, नहीं तो फिर हमें नाम लेने में बहुत सारी दिक्कत हो जाती थी। यहाँ से बात करें जून लियन हुन की बात करें तो दस मैच के अंदर चार विकेट है, एक सौ उनचालीस रन है। बैटिंग से ऊपर आने की संभावना काफ़ी कम है, तो शायद यहाँ पर मैं इनको प्रीफर ना करूँ। बाकी Lala Amir very important pick, ये बंदा भी आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए इस टीम की बात करूँ तो एक अच्छी पिक बन सकता है। Nasir Khan as a player हमारी टीम के अंदर रहेंगे और Altaf Amir as a player हमारी टीम के अंदर रहेंगे। और हैवान ली की बात करूँ तो इनको थोड़ा सा डिफरेंशियल में ट्राई करना है। और बेंच में से अगर कोई भी प्लेयर खेलता है तो उनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह आपको telegram channel पे मिलेंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से यहाँ पर मैं नाजमुस शकीब के साथ जा रहा हूँ। आप लोग क्या थे आर मोहम्मद के साथ भी जा सकते हो, लेकिन आर मोहम्मद जो है शायद यहाँ पर विकेट कीपिंग करवाएंगे और ये फील्डिंग करवाएगा तो ऐसे ओवर्स वगैरह करके एक दो विकेट भी चटका सकता है। तो इसके लिए मैंने यहाँ से नजुम साकिब को लिया है। बैटिंग सेक्शन की बात की जाए तो ऐसे प्रियंदना, इसके साथ ऐसे के रामामूर्ति के ऊपर एक बार फिर से मैंने भरोसा किया है। आप लोग चाहे तो ऐसे के रामामूर्ति की जगह पर ऐसे के गमंटिका को ले सकते हो, लेकिन गमंटिका इससे भी नीचे खेलते हैं। और इसके यही है, बाकी आप लोग जैसे पी सूर्य को भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये टॉप में खेलने की संभावना इनकी थोड़ी ज़्यादा रहेगी। ऑलराउंडर सेक्शन में ऐसे डी हवाई, इनके साथ ऐसे जी कुलदीप, इनके साथ यहाँ पर ए तराडू तड़ारूस हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी बॉलिंग सेक्शन में से ऐसे जी अर्टा, एम कोड़ा, के एडिगुना, अर्टा और यहाँ पर एल आमिर हमारी टीम के अंदर रहेंगे। देखो आपके पास तीन ऑप्शन है, एल आमिर, इनके साथ यहाँ से आई मुदस्सर और यहाँ पर ए आमिर, ये तीनों में से किसी को भी आपको ट्राई करना है। मैं यहाँ से ए एल आमिर के साथ जाता जाता हूँ और टीम मेरी कुछ इस तरह से रहेगी। कैप्टन रहेंगे मेरा यहाँ से प्रियंदना, जो कि कैप्टन के बैटिंग के साथ साथ ओवर्स वगैरह करके एक दो विकेट भी चटका सकते हैं। और वाइस कैप्टन यहाँ से के अन्ना कुर्टा को किया मैंने। और ऑप्शंस, अदर ऑप्शंस की बात की जाए तो अदर ऑप्शंस मैंने ऑलरेडी आपको बता दिए कि कौन से कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर आप लोग ट्राई कर सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए। फिर भी यहाँ पर किसी को भी कन्फ्यूजन है तो मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। ऐसे टडारू से एक अच्छा ऑप्शन है। एम कोड़ा अगर पहले गेंदबाजी आती है इंडोनेशिया की, तो यहाँ पर एम कोड़ा या फिर हवाई, दोनों में से किसी को भी आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। और बाकी मैंने इंडोनेशिया के प्लेयर्स के ऊपर थोड़ा सा भरोसा ज़्यादा किया है क्योंकि इनका खेल हमने देख लिया है, इन लोगों का खेल देखना बाकी है, तो इसके लिए भरोसा मैंने जो हमारे नज़र ने देख लिया उन्हीं के ऊपर करेंगे। बाकी अभी के लिए टीम इस तरह से रहेगी। याद रहे कि जो टीम है डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी फाइनल लाइनअप के बाद, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाकर आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। या अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक शेयर कर देना है, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।